देखो अक्सर हम बात तो करते हैं कि इंडिया एक महान सिवलाइजीशन है लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो वास्ता में सरमसार करने वाली होती हैं और ऐसा नहीं आगी कि यह वनुद रेर एक्जामपल है अक्सर हम ऐसी खबरे देखते हैं अब हुआ ये कि आगरा हाईव कोहरे की वज़े से बहुत सारे विकल्स आपस में भीड़ गए एक के बाद एक एक एक्सिडेंट होते गए और विकल्स की पाइलिंग हो गई मालब 20 विकल्स एक साथ भीड़े हुए हैं कोहरे की वज़े से लेकिन देखो ऐसी सिच्वेशन में अब एक मुर्गियों की गाड़ी थी वो भी भीड़ गई उसका भी एक्सिडेंट हो गया तो लोग क्या कर रहे एक्सिडेंट विक्टिम्स पर ध्यान नहीं दे रहे बल कोविड के दुरान एक न्यूज काफी वारल हुई थी वीडियो वारल हुई थी एक्चली में किसी का आम का ठेला था और ना उस ठेले से वहां पर वो मुझूद नहीं था दुकंदर तो आम के ठेले से सारे आम लूट लूट के ले जा रहे थे और वो काफी वारल हुई थ उस आम वाले की मुलद करने के लिए कि कोविड का टैम है और लोग इस परकार से किसी ठेले वाले के आम लूट के ले जा रहे हैं देखो जो चीज ना हमें दूसरी सिवलाइजेशन से सीखने की आओ सकता है वो सीखनी चाहिए सीखने में कोई सरम नहीं है अकसर ऐसी वीडियोज वाइरल होती हैं जैसे जपान की कि किसी के ना बाइक पे कोई जा रहा था उसकी ना बहुत सारी सबजियां गिर गई एक्सिडेंट की वज़े से तो हम ऐसी वीडियोज अकसर देखते हैं हुमेनिटी वाली की आने जाने वाले लोग जो है वो विकल रोक के मदद करते हैं जिसकी सबजियां गिरी हैं और पूरा हेल्प करते हैं तब तक कि सारी सबजियां सडक से उठा ना ली गई हूँ तो आपने भी देखी होंगी ऐसी वीडियोज और देखो सही बताऊं तो अगर हम एनलाईज करें तो इंडिया में भी ऐसे केसिज हुए होंगे जाहिर तोर पे इंडिया में भी मदद करने वाले लोगों की कमी नहीं है लेकिन देखो फिर भी जो चीज सीखने के आव सकता है जिन भी लोगों को वो हमें उन्हें सिखानी चाहिए और एक महान सिवलाईजेशन के निर्मान करने में हमें बहुत सारी चीजें जहां भी सीखने के आव सकता है वहां हमें सीखनी चाहिए बजाए इसके कि हम ये बोले नहीं, हम कुछ नहीं सीखेंगे, आलरेडी हमारी civilization महान है, एक famous dialogue है न, कोई भी देश महान नहीं होता, महान उस देश को बनाना पड़ता है, और कौन बनाता है, देश के citizens बनाते हैं, citizens जैसे हैं, वैसा ही देश होगा, date आज की 29 दिसंबर है, अ आप बताईए, नए साल का आपका क्या प्लान है, और आने वाले दो दिन आप कैसे बिताने वाले हो, 30, 31, नए साल जब भी आता है न, एक नए मोके के समान आता है, कि अब तो देखो, life में कुछ बढ़िया करेंगे, जो भी आपके मन में चल रहा है, आप बताईए, कुछ हम भी सीख कें, बाकी लोग भी सीख कें, इशुस देखो आज हम 3 डिसकस करेंगे, बढ़िया बढ़िया, सबसे पहला आउर्टिकल आज हम डिसकस करेंगे, इंडिया रस्च्छा रिलेशन्स से सम्मदित, हमारे विदेश मंत्री रस्चा की आतरा पर हैं, दूसरा आर्टि वालोंने की ethics की book कब आएगी 31 December के लिए मैंने push किया था publication वालों को लेकिन उन्होंने target meet नहीं किया आप कह रहे हैं कि 10-15 दिन और लगेंगे तो जैसे ही वो तयार हो जाती है मैं आपके साथ share करता हूँ और जो English वालों के लिए है वो तो बराबर ही मिले जैसे उडान magazines आने वाली है पूरे साल के current affairs के notes आने वाले है बहुत कुछ आने वाला है आपको भी लगता है कि किसी चीज़ के notes आपको चाहिए जो pre के लिए useful होगा तो आप comment box में बता सकते हैं मैं पूरी कोशिस करूँगा आपके लिए notes बनवाने की तो चलिए discussion स्टार्ट करते हैं इसके बाद ने स्टार्ट कल India और Russia relations से समन्दित हैं आप GS paper second के इस topic से article को relate कर सकते हूँ देखो जब देश आजाद हुआ था न तो USA का ज़्यादा tilt न USA का ज़्यादा जुकाव पाकिस्तान की तरफ था और USSR इंडिया के relations अच्छे थे कस्मीर के मुद्दे पर UN Security Council में USSR ने काफे बार इंडिया का साथ दिया USSR ने उस समय इंडिया की मदद की थी Industries Establish करवाने में और देखो एक चीज इंडिया ना Non-Aligned Movement में था NAM में था इंडिया कहता था ना हम USA की साइड है ना हम USSR की साइड है और USA ये कहता था ये जो NAM है एक परकार का ढोंग है या तो कोई देश हमारे साथ है या फिर हमारे विरुद है बीच का रास्ता कोई देश नहीं अपना सकता इसलिए ये NAM, NAM कुछ नहीं है या फर्जी है बट इस परकार की बाते ना USSR ने नहीं बोली USSR ने इंडिया को बोला कि आप नैम में रहके हमारे साथ थोड़ा बहुत कोपरेट करना चाहते हो कर लो हम आपको फोर्स नहीं करेंगे कि आप नैम को छोड़ो इसी का नतीजा हुआ कि 1971 में USSR के साथ Friendship Treaty साइन हुई और इस ट्रीटी ने एक बड़ा रोल प्ले किया 1971 के युद को जीतने में हमारे विदेश मंतरी एस जैसंकर ने एक बहुत इंपोर्टन स्टेट्मेंट दी इन्होंने बोला देखो बाकी ना political equations change हो रही हैं जैसे चाइना रसिया पहले दोस्त हुआ करते थे चाइना USSR उसके बाद चाइना USSR की लड़ाई हो गई चाइना प्लस USA की दोस्ती हो गई और अब चाइना US की लड़ाई हो गई पाश्ट के 70-80 सालों में ये कुछ हुआ है इन तीन major countries की दोस्ती उपर नीचे गई है लेकिन ना world politics में पिछले बहुत सालों से एक चीज़ constant है वो है इंडिया-Russia relations बहुत सारे वार स्टार्ट हुए बहुत सारे वार खतम हो गए लेकिन इंडिया-Russia की दोस्ती constant चल रही है वैसे की वैसे ही चल रही है ये statement अपने आप में काफी important है अभी देखो पांस दिनों की यात्रा पर गए एस जैसंकर रश्या में आम तोर पे holiday season से पहले रश्या में इतनी बड़ी-बड़ी यात्राएं किसी foreign official की होती नहीं है और एक important बात रश्या के राश्टरपती पूतिन ना विदेश मंतरियों से ज़्यादा नहीं मिलते लेकिन उन्होंने एस जैसंकर से मुलाकात की पूतिन मिलते हैं अपने बराबर के leaders से जैसे परधानमंतरी मोदी से, बाइडन से यह लीडर से मिलते हैं, विदेश मंतरियों से वो कम मिलते हैं बट इस विजिट के दुरान, उन्होंने विदेश मंतरी एस जैसंकर से बात की तो यह भी unusual था है, एस समान्या, इस से पता लगता है कि रश्या इंडिया को कितनी तवज्जो देता है अब दूसरी चीज देखो, इंडिया रश्या रिलेशन्स में न काफी सारे कंसर्ण सी मर्ज हो रहे थे जैसे आपको पता है, इंडिया रश्या से बहुत सारे डिफेंस एक्विपमेंट्स परचेज करता है लेकिन रश्या का यूक्रेयन के साथ यूद चल रहा है तो रश्या ये सारे डिफेंस एक्विपमेंट्स अभी इंडिया को नहीं सप्लाई कर पा रहा है और इंडिया को जूरत है, ये तो देखो एक कंसर्ण है जब आप एक्जामपल भी देखिए, S-400 Air System Unit अब इसके लिए रश्या के साथ हमारा agreement sign हो गया है बट इसके delivery रश्या नहीं कर रहा है बहुत delay कर रहा है delivery को एक और चीज़, अभी देखो western countries ने रश्या के उपर sanctions लगाय हुए है कि आप dollar में, euro में, in currencies में trade नहीं कर सकते इंडिया, रश्या से काफी tail purchase कर रहा है तेल, gas ये सब चीज़े purchase कर रहा है बट दिक्त ये है payment कैसे की जाए क्योंकि आम तोर पे payment तो dollar और euro में होती थी अब रश्या इन currencies में deal कर नहीं सकता तो इंडिया तो ये बोल रहा है कि आप रूपी में पैसा ले लीजिए रश्या ये कहता कि रूपी में हम पैसा ले तो लें लेकिन हम उस रूपी को कहां पे खर्च करेंगे तो ये जो issue है ना काफी समय से चल रहा है इंडिया-रश्या relations में और कई बार कुछ solutions भी दिये गए हैं कि किसी तीसरे देश की currency का इस्तमाल किया जाए for example UAE जैसे देशों की currencies का इस्तमाल किया जा सकता है trade करने के लिए लेकिन अभी तक कोई ठोस agreement sign नहीं हुआ है तीसरा देखो इंडिया और रश्या के बीच 2000 के बाद से ही न annual summit organize होता आया है जिसमें भारत की तरफ से प्रधानमंतरी हिस्सा लेते हैं और रश्या की तरफ से वहां के राष्टपती जो अभी पुतिन है लगातार 21 सालों तक ये annual summit चलता रहा बट न जब युक्रेयन रश्या का war start हुआ न उसके बाद 2 साल हो गए प्रधानमंतरी मोदी ने इस summit में हिस्सा नहीं लिया जाहिर तोर पे इसलिए नहीं लिया क्योंकि अभी यूद चल रहा है और इस यूद के दुरान प्रधानमंतरी मोदी पुतिन से मुलाकात करेंगे तो western countries इसको negative way में लेंगे इसलिए उन्होंने अपने विदेश मंतरी को भेजना उचित समझा पिछले दो सालों से इस बार भी जैसंकर गए है लेकिन एस जैसंकर ने बोला कि अगली बार प्रधानमंतरी मोदी फिर से सिर्कत करना स्टार्ट करेंगे इस summit में तो ये भी एक concern था रश्या की तरफ से कि मोदी ने क्यों नहीं participate किया पिछले दो सालों से तो देखो इन सभी concerns को देखते हुए ये विजिट एस जैसंकर की important थी एस जैसंकर इन सब issues पे clarify करना चाहते थे और जो negativity थी उसको दूर करना चाहते थे तो विजिट पूरी तरह से सफल रही काफी सारी चीजों को लेके सहमती बनी इंडिया रश्या के बीच में जैसे कुडन कुलम नूकलियर पावर प्रोजेक्ट है इसमें नई यूनिट इस्टाबलिस करने को लेके सहमती बनी connectivity इंक्रीज की जाएगी रश्या और इंडिया के बीच में ताकि ट्रेड को और ज़्यादा इंक्रीज किया जासके Eurasian Economic Union और इंडिया के बीच में Free Trade Agreement को लेके जो बाचित चल रही थी कुछ समय से ठब पड़ चुकी थी इस बाचित को फिट से रिवाईब किया जाएगा सबसे लास्ट में Joint Military Production रश्या और इंडिया दोनों मिलके Co-Production करेंगे हत्यारों का जैसे रश्या के पास Technology है तो रश्या उस Technology का इस्तमाल करके Manufacturing करेगा इंडिया में इन चीजों पर सहमती बनी वैसे देखो इंडिया रश्या के बीच में Cooperation तो चलता रहता है UN में क्या Stand लिया जाए उसको लेके इंडिया और रश्या आपस में Consult करते हैं Brics जिसमें पहले 5 Member हुआ करते थे अब Total 11 Member हो गए है Expanded Brics का Summit अगले साल रश्या में Organize होगा Brics में भी Cooperation चलता है इंडिया रश्या के बीच में Last में राइटर ये कहते हैं दिखो इस मोके पर रश्या में विदेश मंत्री की विजिट एक परकार से सिगिनल भी देती है West को कि आप हमें न Granted नहीं ले सकते जैसे ना India-US Relations में कुछ concerns देखने को मिले अभी जैसे पन्नू Investigation को लेके ऐसा लगा कि जैसे पन्नू के मुद्दे पर न US जो हैं इंडिया की टांग खीच रहे हैं US का indirectly इंडिया के उपर आरोप है कि इंडिया ने पन्नू को US की धर्टी पर मरवाने की कोशिस की भाया पहली तो बात इंडिया को अपना दोस्त बोलते हो अगर इंडिया की जगाए UK होता इसराइल होता तो तब भी क्या आप इस परकार की बाते पबलिक दोमेन में रखते आपने सारी तो चीजे लीक कर दी लीक होने के बाद में इंडिया एक परकार से हुमिलियेशन का सामना इंडिया को करना पड़ा आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था दूसरी चीज रिपबलिक दे के मोके पे बाइडन को इन्वाइट किया गया था बाइडन ने मना कर दिया उस लिहाद से देखो ये जो जैसंकर की विजिट है रशिया में इसको नोटिस किया जाएगा यूएस समेथ दूसरे वेस्टरन कंट्रीज में और चाइना में भी तो ये हमारी थी इस आर्टिकल की डिसकर्शन इंडिया रशिया रिलेशन से समधित चलते हैं देखो 2014 में जब BJP की सरकार आई तो Make in India प्रोग्राम लोंज किया गया Make in India प्रोग्राम को लेके न बहुत सरे एक्सपर्ट्स ने डाउट भी व्यक्त किया कहीं ऐसा तो नहीं कि हम 1970s और 80s के युग में वापस जा रहे हैं क्योंकि Make in India मतलब आप इंडिया में प्रोड्यूस करो और 70s और 80s में भी इंडिया जो है Self-Sufficiency पर ज़्यादा रिलाए करता था हमें ना कोई चीज दूसरे देशों से इंपोर्ट ना करनी पड़े जिस भी चीज के आप सकता है सब कुछ इंडिया में ही Manufacture हो और हमारी Dependency दूसरे देशों की Companies के ऊपर कम से कम होनी चाहिए ये सोच थी इंडिया की 70s में और 80s में इस वज़े से ना विदेशी Companies हमारे देश में प्रोडेक्ट को एक्सपोर्ट करती उस पे ना सरकार Import Duty बहुत ज़्यादा लगाया करती थी बहुत ही ज़्यादा लेकिन देखो इसके ना काफी गंबीर Consequences निकले जैसे आपको Example देता हूँ इस चक्कर में कि सरकार Self-Sufficiency चाहती थी और नहीं चाहती थी विदेशी Companies के प्रोडेक्ट इंडिया में आए इसलिए सरकार उन पे Import Duty Increase कर देती थी तो इसका Result ये निकला हमारी Domestic Companies Profit तो कमाने लगी लेकिन नुकसान किसको हुआ Consumers को जैसे Example देता हूँ BHEL है Power Products बनाया करती थी BHEL Products की Quality कोई अच्छी नहीं होती थी और विदेशी प्रोडेक्ट को सरकार अपने देश में आने नहीं देती थी तो consumers को मजबूरी में घटिया प्रोडेक्ट परचेज करने पड़ते जिनकी Quality अच्छी नहीं होती आप अनेको सेक्टर के Example ले सकते हो जैसे Telecom सेक्टर का इवन देखो एक एक लैंड लाइन का कनेक्शन लेने के लिए ना 5-5-6 साल वेट करना पड़ता था Black Market में लैंड लाइन के कनेक्शन मिलते थे आज के समय में देखो घर सिम देखे जाते हैं और एक्जामपल देखे हिंदूस्तान मोटर्स कार बनाया करती थी क्वालिटी कोई अच्छी नहीं होती थी ओप्शन्स जनता के पास लिम्टिड थे क्योंकि सरकार विदेशी प्रोडेक्ट्स को आने नहीं देना चाहती थे न देश में लेकिन आज देखो कितनी सारी कंपनीज हैं किया, हुंडई, आपस में बैन-बैन है दोनों कंपनीज तो कस्टमर्स के पास न ओप्शन्स बहुत ज़्यादा है तो राइटर का डर ये है सबसे पहले कहीं ऐसा तो नहीं कि जो यूग सेवेंटीज में था एटीज में था मेकिन इंडिया के बाद वही यूग सरकार वापस लाने की कोशिस कर रही है सरकार ने का कि नहीं मेकिन इंडिया प्रोग्राम टोटली डिफरेंट है मेकिन इंडिया प्रोग्राम का मकसद ये है कि फोरन कंपनीज आके इंडिया में manufacture करें समझ गए हम विदेशी companies को भलकि बुला रहे हैं इंडिया में कि आप आईए आप इंडिया में manufacture कीजिए हम 70s 80s में तो bureaucracy बहुत हावी थी हर एक चीज के लिए license लेना पड़ता था regulation लेना पड़ता था but make in India program का मक्सद ये है कि bureaucratic hurdles कम से कम की जाए license राज कम से कम हो कम से कम चीजों के लिए permission लेनी पड़े make in India program का मतलब ये भी है दूसरी companies और local companies दोनों इंडिया में आके manufacture करें और उन चीजों को फिर export भी करें दूसरे देशों में यानि global supply chain का हिस्सा बने इंडिया ये भी मक्सद है तो देखो पहला question तो address हो गया कि make in India जो program है न उसका मतलब ये कते ही नहीं है 1970s और 80s की तरह self-sufficiency पर focus करना अब एक दूसरा objective देखे सरकार देखो make in India program से न अपना एक brand बनाना चाहती है कि विदेशों में जब लोग सुने ना कि ये इंडिया में बना product है तो उसी से अपनी पहचान हो writer कहते हैं सबसे पहले तो सरकार को quality standards पे ध्यान देना चाहिए था अगर देखो हमने quality standards पे ध्यान दिये बिना अपने brand को promote कर दिया तो हमारे brand की हालत भी वही होगी जो चाइना के brand की हुई अक्सर भासा में हम बोलते नहीं अरे यार ये Chinese product है fail हो जाएगा अरे बढ़िया नहीं है बलकि चाइना ने तो अपनी brand quality improve कर ली पहले से अब कैसे कैसे phones चाइना में manufacture हो रहे हैं आपको पता है आपके product की quality जबर्दस्त है उसके बाद आप अपने product को अपने brand को promote करो ज़्यादा जपान का example writer देते हैं अब जपान में इतना जबर्दस्त quality पे ध्यान दिया गया है जैसे Toyota Company है कि लोग विश्वास हो गया कि Japanese product है तो अच्छा होगा USA समय दूसे देशों में Japanese products के लिए बहुत ज़्यादा respect है एक बार एक कहावत है मैंने पहले भी आपको बताई थी Japanese companies ना सबसे खराब है marketing में उनको marketing करने ही नहीं आती लेकिन quality के मामले में ना यूँ बोला जाता है कि Japanese products सबसे best है वो इतना ज़्यादा quality पे ध्यान देते हैं इतना ज़्यादा process पे ध्यान देते हैं इसी से उनकी respect है तो इसलिए सरकार making India brand को promote करे उससे पहले quality पे ध्यान दे और दूसरे number पे है make for India देखो make for India तो ठीक है बट जिन भी देशों ने development की है न तेजी से जैसे Asian tiger countries है अपने South Korea है Singapore है ये सब देश इन देशों ने एक्सपोर्ट करके development की है सिरफ domestic audience की पूर्ती करके इन देशों ने तरक्की नहीं की इन देशों ने development नहीं आसिल की जैसे South Korea ने electronics items, semiconductor items को export करके तेजी से growth rate हासिल की उसी परकार से Taiwan भी इनी चीजों में आगे है तो मतलब ये जितने भी Asian tigers है न जिन्हों ने तेजी से development हासिल की इनकी economy ने ग्रो किया सब ने न एक्सपोर्ट का सारा लेके ग्रो किया सिरफ domestic audience के demand पूरी करके growth नहीं कर सकता कोई भी देश तो इसलिए सरकार कहती है Make in India का मतलब ये भी है Make for India सिरफ Make for India से काम नहीं चलेगा export पे ध्यान देना ही होगा इसके बाद writer बोलते हैं देखो Make in India program तो September 2014 में आया था अब देखो program के ना काफी सारे मकसद थे और ये program launch किया गया था 2011 की national manufacturing policy के बाद 2011 में ये national manufacturing policy आयी थी जिसमें ये बोला गया था manufacturing sector का contribution हम देश की GDP में 25% करेंगे और 100 million additional jobs create करेंगे manufacturing sector में ये 2011 में आयी national manufacturing policy का मकसद था क्योंकि उस समय सरकार ने ये बोला कि 1980s के बाद से ही manufacturing sector का contribution देश की GDP में बढ़ा ही नहीं है constant हो गया है लेकिन जब सरकार change हुई तो थोड़ा और aggressive program लोंच किया गया Make in India 2014 में और ज़्यादा विदेशी firms को invite किया गया उनको incentives का लालच दिया गया बड़ देखो ना अब सरकार को ना दोनों policies का चाहिए वो 2011 की manufacturing policy हो या फिर 2014 का American India program हो दोनों को ना सरकार को evaluate करके data public के सामने रखना चाहिए कि दोनों program कितने सफल साबित हुए हैं कहां पे दिक्कत हो गई है अगर सफल नहीं हुए है दिक्कत यह देटा की कमी है Unast Analysis सरकारे करती नहीं है programs का कि कहां पे दिक्कत है हमने यह सोचा था कि manufacturing sector का contribution increase करेंगे वो अभी तक सफल क्यों नहीं साबित हुआ है इस मामले में ना data सरकार को public के सामने रखना चाहिए और नहीं है तो compile करना चाहिए फिर writer कहते हैं 2023 में ना मतलब इसी साल के सुरुवात में सरकार ने एक नई manufacturing policy का draft रखा था दो साल से सरकार ये नई manufacturing policy बनाने की कोशिस कर रही थी draft जंता के सामने रखा लेकिन बाद में उसे hold में डाल दिया गया ये नई manufacturing policy नहीं आई मतलब finally implement नहीं हुई इसी बीच न सरकार ने manufacturing को बूश्ट करने के लिए एक नया step लिया production linked incentive schemes का सरकार ने बोला for example electronics industry को कि आप डेस में produce कीजिए हमारे डेस में और जितना आप production करोगे उसी के हिसाब से हम आपको incentive देंगे सरकार का मकसद ये था जब विदेसी कंपनीज इंडिया में manufacture करेंगी तो jobs create होंगी इसके साथ साथ technology इंडिया में आएगी और ecosystem बनेगा manufacturing का तो सरकार ने एक नई कोशिस की देस में manufacturing को boost करने की बट राइटर का point ये है देखो production linked incentive schemes है ना आप क्या करोगे आप investment तो attract कर लोगे क्योंकि सीधा सीधा आप उनको benefit पुंचा रहे हो आप land provide कर रहे हो अनेको तरह के उनको concession दे रहे हो subsidy दे रहे हो तो इससे क्या होगा manufacturing तो boost हो जाएगी लेकिन ना फिर वही चीज हो जाएगी जो 1990s में हुई थी jobless growth कि growth तो increase हुई है manufacturing increase हुई है तो economy तो grow हुई है लेकिन इससे ना jobs create नहीं हुई वही situation फिर से पैदा हो जाएगी तो writer का point of view यह है आप अभी ऐसे ऐसे industries को promote ज़्यादा कर रहे हो जैसे electronics items mobile phones के assembly इंडिया में होने लगी है बट इनसे ना ज़्यादा jobs नहीं produce हो रही है अगर आपको production linked incentive scheme launch करनी ही है न तो थोड़ा उन industries के लिए कीजिए जो labor intensive है जैसे textile है, garments industry है यहाँ पे jobs ज़्यादा generate होंगी इन पे आप ज़्यादा focus कीजिए बांगलादेश ने ऐसा कर दिखाया है बांगलादेश ने वहाँ की garments industry के लिए special economic zone establish किये, special concessions दिये तो वहाँ पे बांगलादेश इंडिया के एक time में मुकाबले का था textile industry के मामले में लेकिन आज बांगलादेश इंडिया को पीछे छोड़ रहा है, textile export के मामले में, क्योंकि बांगलादेश की सरकार है न, वहाँ की textile industry को sport बहुत किया है, machinery वहाँ की textile industries ने नई नई ली है सरकार की मदद से, तो इसलिए वहाँ की textile industry competitive हो गई है और ज़्यादा job generate कर रही है तो बांगलादेश में बहुत ज़्यादा job generate हुई, लेकिन समय रहते हमारी सरकार ने ऐसा कोई कदम नहीं उठाया, जिससे की ज़्यादा job generate हो next point MSME से समन्दित है हमारे देश में 99% जो MSME है न, वो informal sector में है, उनके पास ना इतना funds है, expand होने के लिए ना उनके पास technology है और ना ही skill है तो देखो, जिन MSME को further jobs generate करनी चाहिए बड़ी-बड़ी enterprises बननी चाहिए वो नहीं expand हो पा रही है चाइना में जबकि न चाइना की economy grow हुई उसमें MSME का बहुत बड़ा रोल था चोटी-चोटी factories बड़ी होती गई चाइना में factories बड़ी होती गई चोटी-चोटी इससे jobs भी generate हुई और उनकी economy भी grow हुई लेकिन हमारे देश में हम MSME को grow नहीं करवा पा रहे हैं तो writer कहते हैं ये सारे जो points जहाँ पे दिखते हैं ना वहाँ पे हमें जारा ध्यान देनी क्या आउशकता है और ये पुरा article हमने डिसकस किया industrial policy से सम्मदित चलते हैं आगे अगला article देखो Tribune India का Amphil से सम्मदित है दिखो ये एक ऐसा article है पढ़के हसी भी आ रही है लेकिन दुख भी हो रहा है कि हमारे देश में higher education की क्या हालत है 2020 में ने national education policy आई थी इस policy में न UGC ने Amphil को discontinue कर दिया था Amphil एक advanced post-graduation program हुआ करता था लेकिन UGC ने इसे discontinue कर दिया 2020 की national education policy में UGC ने बोला कि आर PhD करने में बहुत टाइम लग जाता है Amphil करने के बाद तो इसलिए इसे discontinue कर दिया जाए सिदा ही बच्चे PhD करें तो जादा बढ़िया है लेकिन देखो आपको भी हरानी होगी जानके UGC के discontinue करने के बावजूद अभी बहुत सारी universities ऐसी हैं जो Amphil में बच्चों के admission ले रही हैं समझ रहे हो discontinue हो चुक है पिछले साल भी Amphil में करती है तो आप admission मत लीजिए Amphil में और universities को भी वान किया है कि ये degree discontinue हो गई है कि आप बच्चों का admission मत लीजिए उनका भविशय खराब हो रहा है उनका time खराब हो रहा है आप fees ले रहे हो उनसे private universities में fees 30,000 से लेके एक लाग के बीच में हैं ऐसी degree के लिए आप fees ले रहे हो जो recognized ही नहीं है जो exist ही नहीं कर रही है तो writer कहते हैं देखो ये तो UGC की गलती है जब उन्होंने Amphil को discontinue किया था तो उसमें proper सभी universities को colleges को ये directive जाना चाहिए था ना आपने proper धंक से aware किया नहीं ना बच्चों को universities को या फिर universities malafide intention के साथ कर रही है देखो मुझे लगता है कि universities तो malafide intention के साथ ही Amphil को जारी रखे हैं क्योंकि जो university चला रहा है उसको पता होता है ये चीज़ तो यार हमें ही पता है हमने articles discuss किया थे इतने कि Amphil discontinue हो गई या जब ये discontinue होई थी तो जो university चला रहा है उसको नहीं पता होता है कि Amphil discontinue हो चुकी है तो वो malafide intention है वो गलत intention के साथ admission ले रहा है university private अगर कोई ऐसा कर रहा है तो ताकि fees वसूली जासके बट सबसे बड़ी कोता ही यहाँ पर UGC की ही है कि 3 साल लग गए आपको ये directive जारी करने में कि हमने 3 साल पहले 2020 की education policy में Amphil को discontinue कर दिया था ये देखो वही बात हो गई ऐसा example हम तब भी discuss करते हैं कि Supreme Court किसी चीज़ पर verdict दे देती है जैसे IT Act है 2000 IT Act में कुछ sections Supreme Court ने 2015 की अपनी एक judgment में स्रिया सिंगल केस था उसमें strike down कर दिये थे लेकिन बावजुद इसके आज भी दूरदराज के police stations में पता ही नहीं है police stations में जो inspectors हैं उनको वो आज भी उस section के तहत case दर्ज कर लेते हैं जिसको Supreme Court ने 2015 में strike down कर दिया था इवन उससे भी जादा चलो police वालों ने गलती कर दी एक ऐसे section के तहत case दर्ज कर लिया जो Supreme Court ने already strike down कर लिया है उससे भी जादा police उस section में case दर्ज करती है और court में present करती है lower court का जो judge है न वो ROP को custody में भेज देता है remand पे भेज देता है कम से कम police वालों को नहीं पता judge को तो पता होना चाहिए कि higher court ने उस section को खतम कर दिया है लेकिन उनको भी नहीं पता होता तो Supreme Court ने श्ट्रिक्ली वान किया police stations को और lower courts को कि अगर अब ऐसे cases में case दर्ज हुए और harassment हुई लोगों की तो आपकी accountability fix की जाएगी तो हमारे देश में देखो कई बार ना top level पे decisions ले लिये जाते हैं, ground level पे पहुंचते ही नहीं है, कई साल लग जाते हैं ground level पे समझने में कि हाँ वो degree पहले हुआ करती थी, आज के समय में नहीं exist करती, इसके बाद writer बोलते है, higher education की situation देखो हमारे देश में ठीक नहीं है, मतलब जहां देखो higher education institutes जो है वो ऐसे candidates नहीं produce कर पा रहे हैं जिनकी job असानी से लग जाए दूसी तरफ, जो colleges है universities है, वहाँ पे descent का scope नहीं है public universities को सरकार sport थोड़ा बहुत करती है लेकिन कमी करती है, ज़्यादा funding देती नहीं private universities के मुकाबले में ज़्यादा sport करती है और वहाँ पे जो appointments होती है वो ruling party के अनुसार appointments होती है, चाहिए वो state universities हो या फिर central universities हो जबकि देखो, universities में campuses में descent का scope होना चाहिए, free speech का scope होना चाहिए, निस्पक से सम्बंदित, question देख लीजिए जो आपको attempt करना है, आज देखो एक ही question आपको attempt करना है, industrial policy से सम्बंदित, तो काफी ज़्यादा detail से हमने ये issue discuss किया आप उस article के अधार पर, उस discussion के अधार पर आसानी से इस question का answer दे सकते हो 250 words में www.onlyis.com पर जाके आप इस question का answer देजिए तो आज की discussion में बस इतना ही है आज 29 दिसंबर है और नय साल को आने में अब दो-तिन दिन बागी है प्री का exam भी अब तो देखो बहुत नस्दीक है नया साल आने के बाद तो एकदम से pressure feel होने लग जाता है बचे रहिए कल मिलते हैं फिर से एक नई discussion के साथ तब तक के लिए thank you, thank you very much for discussion